प्रिये पार्टनर्स इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि निश्क्रिय स्क्रीन पर दिखाई देने वाले नंबर का क्या मतलब है और वो अकाउंट सारांश में दिखाई जाने वाले नंबर से कैसे अलग है हम आपको बताएंगे कि कैसे इंसेंटिव बुकिंग के लिए बुकिंग की गिंती की जाती है और असल में की गई बुकिंग की संख्या और अकाउंट स्टेटमेंट में दिखाए गई बुकिंग की संख्या में कई बार क्यों मेल नहीं हो सकता है अगर आप एक booking गणना पर आधारित स्कीम में है ये नमबर ऐसे booking की संख्या दिखाती है जो incentive की गणना के लिए मान्य है ये नमबर दिन के लिए असल booking संख्या से भिन्न हो सकती है जो अकाउंट सारांश में दिखाया जाता है उदाहरन के लिए go home bookings और outstation bookings incentive के लिए नहीं गिने जाते यदि आप go home ride करते हैं तो ये नमबर नहीं बढ़ेगा पर अकाउंट सारांश में दिखाई देने वाली कुल booking संख्या एक से बढ़ेगी और rental या airport bookings के मामले में भी आपके scheme के अनुसार ये booking एक booking से अधिक के रूप में गिनी जा सकती है ऐसे मामलों में incentive bookings एक से अधिक हो जाएंगे लेकिन अकाउंट सारांश में दिखाए गए booking की गिनती केवल एक तक बढ़ेगी योग्य operator bill ये नंबर कुल operator bill दर्शाता है जो incentive गणना के लिए माना जाएगा यदि आप operator bill आधारित scheme में हैं ये नंबर दिन के लिए असल operator bill से भिन्न हो सकता है उदाहरण के लिए आपकी scheme के अनुसार rental booking के लिए operator bill को ride के हर घंटे के लिए एक निरधारित राशी के रूप में गिना जा सकता है मान लीजिये कि rental booking दो घंटे की थी और operator bill प्रती घंटे के लिए आपकी scheme के अनुसार 200 रुपय था तो incentive के लिए मानने operator bill के लिए गणना इस प्रकार होगी 200 गुणा 2 बराबर 400 ये वो नंबर है जो यहाँ update किया जाएगा हालांकि अकाउंट सारांश में दिखाए गए असल operator bill इस ride के लिए 500 रुपय हो सकते है जो incentive गणना के लिए 400 रुपय से अलग है कृपया धीरज रखें क्योंकि network या system में विलम के कारण ये नंबर अपडेट होने में 15 से 20 मिनिट लेते हैं भले ही आपकी booking के बाद नंबर अपडेट नहुआ हो पर आश्वस्त रहें कि अगले दिन आपके incentive के लिए सही राशी होगी यहां एक और महतुकून बात याद रखने की ये है कि incentive cycle खत्म होने पर ये नंबर reset हो जाते हैं उदाहरण के लिए यदि आप 12 बजे से 11 बच कर 69 बजे तक के incentive scheme पर हैं और आप 12 बजे से पहले एक customer को pick up करते हैं लेकिन रात में 12 बजे के बाद इसे पूरा करते हैं तो booking समाप्त होने से पहले नंबर 0 पर reset हो जाता है लेकिन आश्वस्त रहें कि भले ही सभी नंबर 0 दिखाई देते हो जो booking अभी पूरी हुई है कल की booking गिंती में जोड़ दी जाएगी हमें उमीद है कि अब आप अपनी earning को बहतर तरीके से track कर सकेंगे और account में अधिक सपश्टता रहेगी नवीन तम ओला निउस के लिए हमें facebook पर www.facebook.com slash olapartners पर follow करें